स्वागत है आपका Dileep tailors and boutique में। जैसा कि आप सभी जानते हैं, हमने देखा था Magenta ब्लाउज़ की कटिंग, ये इस मेजरमेंट पर। आज इसकी पूरी सिलाई मैं आप लोगों को बताने वाला हूं, लेकिन उससे पहले आप सभी लोगों से कहना चाहूँगा कि Dileep tailors and boutique का मेगा सेल चल रहा है पेपर कटिंग्स के लिए। तो जिन लोगों को पेपर कटिंग्स मंगाना है, डिस्प्ले पे नंबर चल रहा है, आप लोग मंगा सकते हैं। तीस परसेंट तक की छूट आपको वहाँ पर अभी मिल रही है। तो यहाँ पर देखिए, ये कुछ पार्ट्स हैं जो Magenta ब्लाउज़ के लिए हमने कटिंग किया हुआ था। बेसिकली आज इस वीडियो में बताऊंगा कि किस प्रकार से आपको सिलाई करनी है। ये फ्रंट का पोर्शन आप देख पा रहे हैं, बैक साइड भी हम पूरा तैयार करके इस ब्लाउज़ को देखेंगे कि किस प्रकार से इसका फाइनल लुक आएगा, ताकि आप लोगों को एक आइडिया लग जाए। और जिन जिन लोगों को ये ब्लाउज़ बनाना था, सॉरी फॉर द लेट, बहुत लेट इसकी सिलाई आ रही है, एक्चुअल में मुझे अभी टाइम नहीं मिल पा रहा था। तो यहाँ पर देखो, अस्तर और मेन फैब्रिक दोनों को ना पहले चिपकाना होगा आपको, और इनको चिपकाने के अलग-अलग तरीके हो सकते हैं। मैं एक तरीका आप लोगों को बता रहा हूँ, उसको यहाँ पर देखिएगा। सबसे पहले ये अस्तर आप लेंगे, इस प्रकार से रखना है। रखने के बाद देखो, इसको हम गले की तरफ से पलटा सकते हैं, बहुत ही ईजी पड़ेगा। इसमें हमको पाइपिंग वगैरह लगाने की कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। तो ये इस प्रकार से सीधा गले पर सिलाई लगाएंगे, ये ऐसे, और ये सिलाई करते हैं हम फटाफट से कंप्लीट। चीज़ें बहुत ही फास्ट कर दी गई है, क्योंकि ये ब्लाउज़ बनाने में लगभग आपको एक से डेढ़ घंटा आराम से लग जाएगा। तो उतने टाइम तक बताऊंगा तो आप भी बोर हो जाएंगे। तो मैं कोशिश करूंगा कि बहुत सारे पार्ट काट दिए जाएं और स्पेशली आपको हाईलाइटेड पार्ट ही दिखाया जाए, ताकि आपका भी समय बचे और आपको समझ में भी आ जाए। तो ये इस प्रकार से छोटे-छोटे कट्स लगा लेना पलटाने के लिए बहुत ज़रूरी है। उसके बाद ये इस प्रकार से पलटा करके ना आपको ऊपर एक सिलाई लगानी पड़ेगी। ये जो हम क्रीज लगा रहे हैं ना, इसमें आपको ऊपर एक सिलाई लगानी पड़ेगी, फिर ये आसानी से पलट जाता है। और आपको पलटाने में थोड़ी बहुत परेशानी होती है तो आप प्रेस का यूज़ कर सकते हैं। प्रेस से बहुत ही अच्छे तरीके से फिनिशिंग से पलटता है। तो ये देखिए, इस प्रकार से हम इसमें पूरी स्टिच कर देते हैं और उसके बाद देखिएगा कि ये कितनी आसानी से पलट जाता है। तो ये सभी चीज़ें बेसिक है। मेन ये जो जॉइंट वगैरह करना है, फ्रंट पार्ट को कैसे करना है, वैसे बहुत से लोग तो इसका सिलाई करके देख भी चुके होंगे, क्योंकि मैं ऑलरेडी बहुत लेट इसको बता रहा हूँ। और पेपर कटिंग सेल की जैसे मैंने बात की, तो आप लोग पेपर कटिंग्स के लिए इंक्वायरी कर सकते हैं। डिस्प्ले पे हमारा जो व्हाट्सअप नंबर चल रहा है उस पर तीस परसेंट तक की छूट अभी Dileep tailors and boutique के पेपर कटिंग्स पे दी गई है, जो कि अब तक की सबसे बड़ी छूट है। और आगे शायद आप लोगों को इस तरह का ऑफर देखने को ना मिले, फेस्टिवल सीज़न ये ऑफर है, तो ज़रूर इसका फ़ायदा उठाइएगा। अभी हम इस पीछे पल्ले को करते हैं कंप्लीट। अभी हम जैसे नॉर्मल किसी भी ब्लाउज़ में अस्तर और कपड़े को चिपकाते हैं ना, वैसे ही इसको कंप्लीट चिपकाना है, ठीक है। तो ये फटाफट फटाफट हम सिलाई लगाते हैं, ये इस तरह से, और ये सिलाई जैसे ही लगा लेंगे, इस पर हम कुछ डॉट वगैरह लगाएंगे और उसके बाद फिर ना हम सामने पल्ले को देखेंगे, ठीक है, किस प्रकार से हमें सामने पल्ले को रेडी करना है। तो आज इस वीडियो में मैं पूरी की पूरी सिलाई आप लोगों को बताने वाला हूं, तो वीडियो पूरा देखिएगा, ये मेरा रिक्वेस्ट है आप सभी लोगों से, क्योंकि आधा अधूरा देखेंगे समझ में नहीं आएगा तो कोई काम का नहीं है। ये डॉट्स दोनों लगा देते हैं हम इसमें इस प्रकार से, ये देखिए, तो पीछे पल्ले में बस इतना ही काम है समझो। इसके बाद आते हैं हम फ्रंट पे, और इस पे हम नीचे पट्टी भी लगाएंगे, ठीक है। इसको हम बेसिकली बोलेंगे कमर पट्टी, जो कि हम हर एक ब्लाउज़ में अलग से लगाते हैं। आप सभी जानते होंगे कि हम अलग से ही कमर पट्टी लगाते हैं, तो उन सब चीज़ों का आप थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। ये हल्का सा शेप दे देते हैं कमर पे, और साथ ही साथ हम इसके फ्रंट को भी तैयार कर लेते हैं। तो फ्रंट में देखिए ये वाला जो पीस है, जिसको हम ये क्रॉस पट्टी समझ सकते हैं। देखो डिज़ाइनर ब्लाउज में ना ये सारी चीज़ें होती हैं। क्रॉस पट्टी का शेप आप देख सकते हैं किस प्रकार से इसमें है, इसमें भी अस्तर और कपड़ा ये सारी चीज़ें हैं। तो इसको भी ना पूरा पलटाना है, तो ये पूरे पार्ट हम स्किप करते हैं। नॉर्मली आप सभी लोग जानते हैं कि कैसे पलटाया जाता है अस्तर कपड़ा ये सारी चीज़ें, तो ये हम बहुत ही फास्ट कर देते हैं या स्किप कर देते हैं, और उसके बाद हम आगे सारी चीज़ों को देखेंगे, ठीक है। तो देखो यहाँ पर जो क्रॉस पट्टी हमने बनाया ना, सेम उसी तरीके से आपको कटोरी को भी करना है। तो ये इस प्रकार से इसमें नॉर्मली आपको चिपकाना बस रहेगा, ठीक है। ये इस तरह से, ये नॉर्मल प्रिंसेस कट की जो आप कटोरी देखते हैं उसी तरह से है। ये देखो, क्योंकि प्रिंसेस कट के शेप पे ये पूरा बना है। पफ क्रिएशन इसमें बहुत अच्छा होगा, पफ के लिए आपको कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, बहुत बढ़िया इसमें पफ बन करके आएगा। और ये पीस भी हम इसी तरह से सिंपली ये कपड़े और अस्तर को रख करके चिपकाना बस है आपको, कुछ भी इसमें ख़ास नहीं है। उसके बाद क्रॉस पट्टी से कटोरी जोड़ेंगे कैसे, ये चीज़ मैं आप लोगों को बता दूंगा। तो ये उल्टा सीधा का थोड़ा सा आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। कपड़े में भी उल्टा सीधा रहता है, नहीं भी रहेगा तब भी आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है कि जो पल्ला जिधर फिट होना है उधर ही फिट होना चाहिए, नहीं तो फिर उल्टा हो जाएगा तो खोलने में आपका समय काफ़ी जाएगा। तो ये देखो इस तरह से ये दोनों पीसेस हमने रेडी कर दिए, क्रॉस पट्टी और कटोरी। तो अब यहाँ पे रख करके इस तरह से देख लेना कि कौन सा पार्ट किधर फिट होने वाला है, ठीक है। ये दोनों पीसेज हैं जो क्रॉस पट्टी के पीसेज हैं, इसको हम बीच से ये इस प्रकार से ज्वाइंट कर देंगे। एक्चुअली में हमें इसको पीछे हुक वाला ब्लाउज़ बनाना है, इसलिए इसको इस तरह से ज्वाइंट करने की आपको थोड़ी सी ज़रूरत पड़ेगी। ये नीचे वाला शेप हमने ज्वाइंट कर दिया पहले, तो ये ऐसे जुड़ करके आएगा और जो बचा हुआ हिस्सा है वो क्या बनेगा, नेक बनेगा, ठीक है, वो गला बन जाएगा आपका। तो ये इस तरह से नीचे से आपको ज्वाइंट करना है। यही चीज़ अगर सामने हुक वाला होता तो इसको ज्वाइंट नहीं करते, ठीक है। अब ये क्रॉस पट्टी जो है इस प्रकार से हम इसमें चढ़ाएंगे। क्रॉस पट्टी सीधी रखें, कटोरी उल्टी, और उसके बाद ये ऐसे सिलाई कर देना है। सिंपली जैसे किसी भी आप प्रिंसेस कट में कटोरी को ज्वाइंट करते हैं या कटोरी ब्लाउज़ वाले में भी करते हैं तो ऐसे ही करते हैं, इसमें कुछ नया नहीं है। और कटोरी फिटिंग करने से पहले थोड़ा सा बड़ा दिखता है, लेकिन फिट होने के बाद वो बराबर आएगा। और अगर थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता है तो आप उसको छांट के बराबर मिला सकते हो। कभी-कभी क्या है, कपड़े में थोड़ा सा खिंचाव होता है ना, तो कटोरी बढ़ जाती है, तो वो आप नीचे से बराबर छांट के मिला सकते हो, नीचे से या ऊपर से, दोनों तरफ से ऑप्शन उसमें अवेलेबल है, ठीक है। ये देखिए, ये इस तरह से करने के बाद थोड़ा बहुत के जो एक्स्ट्रा आया है इसको आप छांट देंगे।
और थोड़ा बहुत छांटने से आपको घबराना नहीं है, इससे कुछ भी नहीं होता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि सिलाई करते वक्त इतना तो हमें करना ही पड़ता है। इसमें आप सभी में मजबूत डबल सिलाई लगाएंगे, कहीं पर भी आपको सिलाई स्किप नहीं करनी है, मजबूती का ध्यान ही रखना है आपको हमेशा। तो सभी में आप डबल सिलाई लगाते चलेंगे, किसी में भी आपको सिलाई स्किप नहीं करनी है। तो ये मुख्य रूप से फ्रंट इसका इसी तरह से बनेगा, जिसके लिए लोग कंफ्यूज हैं कि इसका फ्रंट किस प्रकार से बनेगा। तो ये मैंने फ्रंट भी पूरा आप लोगों को तैयार करके दिखा दिया, ये ऐसे बनेगा इसका फ्रंट, ठीक है। अब इसके अलावा मुझे नहीं लगता कि इसमें और कुछ चीज़ें बताने की मुझे आवश्यकता है, क्योंकि सारी चीज़ें आप लोग जानते हैं। ब्लाउज़ में कमर पट्टी कैसे लगाते हैं, या बात करें पीछे पल्ले में हुकाई पट्टी कैसे लगाते हैं, तो वो सारी चीज़ें आप जानते हैं। मुझे नहीं लगता कि इसके अलावा मुझे और इसमें कुछ बताने की ज़रूरत है। और चूँकि ये एक स्लीवलेस पैटर्न है तो आर्म होल पे एक उरेब पट्टी ही लगेगी। उरेब पट्टी भी मैंने बार बार आप लोगों को बताया हुआ है। उरेब में आपको कपड़ा कटिंग करना है, जैसे पाइपिंग के लिए कटिंग करते हैं, और उसको अटैच कर देना रहेगा, ठीक है। तो ये इसका फ्रंट और ये बैक दोनों बराबर रख के मिला लेना। कुछ भी अगर थोड़ा बहुत भी छोटा बड़ा लगता है तो आप उसको छांट के बराबर मिला सकते हो। ये देखो इस तरह से। ये सब चीज़ें जो है ना, ये सिलाई के वक्त थोड़ा बहुत हमें करना ही पड़ता है। आप कितनों भी फिनिशिंग से कटिंग कर लो, कुछ भी कर लो, लेकिन सिलाई के वक्त जब तक आप ऐसा नहीं छांटोगे ना तो आप एक परफेक्ट तरीके से ब्लाउज़ को नहीं बना सकते। तो ऐसा ना समझे कि कटिंग के वक्त अगर हम सब कर लेंगे तो सिलाई कुछ करना ही नहीं पड़ेगा, सिलाई में कुछ भी नहीं छांटना पड़ेगा, ऐसा गलत है। आपको सिलाई करते वक्त ये सभी चीज़ों को देखना पड़ेगा, तभी आपके काम में फिनिशिंग आएगी, ठीक है। तो अब ये जो कमर पट्टी वगैरह लगाना है, बाकी सारी चीज़ें वो हम स्किप करते हैं और डायरेक्ट इसका हम फाइनल लुक देखेंगे। तो देखो सारी चीज़ें स्किप करके लगभग लगभग हमने इस ब्लाउज को पूरा का पूरा तैयार कर दिया है। साइड से भी इसको हमने फिट कर दिया, आर्म होल पे भी हमने इसके पट्टी लगा दी, अंदर ही फोल्ड कर दिए हैं। साइड फिटिंग आपका इसको नॉर्मली करना है। देखो स्लीवलेस ब्लाउज है ना, तो आपको केवल एक मेजरमेंट एक्स्ट्रा ध्यान देने की ज़रूरत है, वो है अपर चेस्ट। अपर चेस्ट और फुल बस्ट का डिफरेंस आप सभी लोग जानते हैं, मैंने स्लीवलेस पैटर्न पे बार बार बताया है। तो ये अपर चेस्ट आपको अलग से नापना है, फुल बस्ट नापना है और उसके बाद नीचे कमर नापना है। बस तीन नाप आपको लेने होंगे और तीनों नाप पर इस तरह से आप एक सिलाई लगा देंगे, ठीक है। नाप करके बराबर अच्छे से आप लोग इंची टेप से मेज़रमेंट लेकर के सिलाई लगाइएगा। और बाकी मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा। बहुत ज़्यादा इसकी डिमांड थी कि इस पे आप सिलाई बताइए, सिलाई बताइए, तो मैंने कंप्लीट इसका सिलाई बता दिया आप लोगों को। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।